Students, तो आज की वीडियो में मैं आपको start करवाने वाली हूँ small alphabets, ठीक है? Small letters में A, B, C, D कैसे लिखते हम लोग cursive में? चलो देखते हैं आजो सबसे पहले A है, देखो, इस small letters लिखने में न हम लोग ये दोनों line का use नहीं करते हैं सिर्फ ये दोनों line का use करते हैं, यहां से शुरू करेंगे, ऐसे अंडा और एक ऐसे, फिर देखो, ऐसे, ऐसे फिर से देख लो, ऐसे और ऐसे देख रहे हो ना? हम लोग यहां से शुरू कर रहे हैं, ऐसे एक अंडा बना रहे हैं और एक छोटा सा उच्छी फिर देखो, एक ऐसे, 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 ना इस line पर touch हुआ, ना इस line पर touch हुआ, सिर्फ किस तोनों line के touch करें, यह और यह अब हम लोग घर पे कैसे practice करेंगे, पहले हम लिखवाएंगे किसी से और फिर हम इस पो repeat करेंगे, चलो और सुन्दर से लिखने के कोशिश करना आप लोग ठीक है, और ध्यान देना सिर्फ बीच के दो lines को हम लोग use करेंगे, चलो repeat करो साथ में, repeat, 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 ठीक है, इस तरह घर पे आप 10 to 15 times repeat करेंगे, और जब हमारा यहां बहुत अच्छे से हो जाए, फिर अपनी English copy लेंगे, यहां से शुरू करना है, यह third line, तीसरी line से, one, two, three, एक यह दूसरी line को touch करेंगे, फिर एक under और एक S से दिखो, है ना, समझाया, इसी तरह घर पे भी आप लोगो यह practice करना है, चलो आगे मिलती हूं मैं आपको कल की वीडियो में, बाई!